विडियो क्लास में इस विडियो क्लास में डिसकस करेंगे new pattern close test सभी banking exams केtillिए और यह close test बैंकिंग के pre और mais दोनों ही exams के लिए काफी important रहेगा इसमें हम कुछ important vocabulary भी discuss करेंगे तो चलिए देखते हیں इस विडियो घुइए इक यह word है जो काफी बार repeat हुआ है banking के exams में nonplussed ठीक है nonplussed का मतलब क्या होता है nonplussed का मतलब होता है perplex हो जाना पूरी तरीके से confused हो जाना उसका हम बोलते है nonplussed तो यहाँ पर चुकी similar word पूछा है best express देखे यहाँ पर directions में लिखा हुआ है in the following questions out of the five alternatives choose the one which which best expresses the meaning of the given word तो यहाँ पर आपको इसका synonym आपको बताना है ठीक है तो synonym और antonym के questions करने से पहले यहाँ पर आपको directions दिये रहते हैं तो उनको आप जरूर पढ़ें और यह पता लगाएं कि इसमें आपको synonym बताना है या antonym बताना है तो यहाँ पर इस word का आपको synonym बताना है और इसका synonym होगा perplexed या confused ठीक है एक्स्प्रीकेट जो word है इसका मतलब होता है explanation या explain करना यहाँ पर हम कुछ words देखते हैं nonplused इसका मतलब क्या है confused और इसके लिए एक word और use होता है confused होने के लिए flumoxed ठीक है तो एक यह word भी काफी important है confused इसका मतलब होता है nonplused का और explicate का मतलब होता है explain spell out और elucidate यह तीन words आपको ध्यान रखने है explain, spell out यह phrasal verb है इसका मतलब होता है किसी चीज़ को describe करना और elucidate यह तीन words है ठीक है चलिए आगे देखते हैं travesty यह भी एक काफी important word है इस word को भी मैंने दो-तिन वार देखा है exams में और travesty क्या होता है a false, absurd or distorted representation of something the absurdly lenient sentence is a travesty of justice travesty का आर्थ होता है किसी चीज़ का मखोल उडाना किसी चीज़ की मौकरी करना जिसको हम spoof भी बोलते हैं spoof actually it's a kind of satire जिस पर ब्यंग करते हैं या सी चीज़ आते हैं किसी चीज़ की मौकरी करते हैं तो उसको हम बोलते हैं spoof तो travesty का equivalent जो word होगा वो होगा spoof ठीक है solemnity, solemn का मतलब होता है serious तो solemnity का आर्थ होगा somberness, gravity और seriousness यह तीन words आपको याद रखने है ठीक है, travesty से related एक word और मुझे ध्यान आ रहा है trajectory trajectory का मतलब path होता है path, चलिए आगे देखते हैं winsome, winsome कार्थ होता है कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी वस्तू कोई भी ऐसा व्यक्ति जो काफी attractive है, appealing है ठीक है, winsome smile जैसे हम बोल सकते हैं तो यहाँ पर इसका सुनोनेम होगा, cute ठीक है, क्योंकि awkward का मतलब होता है भद्दा या बेकार, grotesque का मतलब होता है distorted या ugly और hideous का मतलब भी अगली होता है, और poultry का मतलब बहुत छोटा जो amount होता है, उसको हम बोलते है poultry, तो यहाँ पर inverse के हम सुनोनेम और एंटोनेम देख लेते हैं winsome, attractive और appealing होता है एंटोनेम होगा, repellent जैसे mosquito repellent होता है जो mosquitoes को दूर भगाता है तो winsome का repellent जो होगा, वो एंटोनेम होगा attractive और appealing इसके सुनोनेम होगे grotesque कार्थ होता है distorted, ugly, gross hideous कार्थ भी repulsive और अगली होता है ठीक है और poultry कार्थ होता है worthless, measly worthless, trivial और petty जैसे हम होते petty amount एक छोटा सा amount ठीक है, trivial, trivial issues मत्दब छोटे-छोटे issues worthless मत्दब जिसके कोई कीमत नहीं है repulsive और hideous एक ही वर्ड है grotesque कार्थ होता है distorted winsome का अर्थ होता है attractive, attractive और appealing यहाँ पर आपको opposite word बताना है आप direction में उपर देख सकते हैं opposite word यहाँ आपको बताना है तो stolid, stolid का क्या मतलब है stolid का मतलब है जो एकदम dull है देखे, stolid को कई senses में हम use करते हैं एक अर्थिस का होता है impassive मतलब इसके अंदर sensitivity नहीं है या जो sensitive नहीं है ठीक है, unresponsive है या dull है, या impassive है उसको हम बोलते है, stolid तो इसका antonym क्या होगा इसका antonym होगा आपका intelligent ठीक है, बाकी के word देखते है supine इसका मतलब होगा lying face upward या prone या prostate इसका एक अर्थ और होता है weak और yielding भी इसका अर्थ होता है supine का stolid का अर्थ होता है impassive, ठीक है obtuse का अर्थ होता है dull wittade मोटी बुद्धी बाला या जो weak है stoic का क्या मतलब है stoic का अर्थ होता है जो pain और pleasure को बेना किसी emotions के tolerate कर सकता है lose का मतलब होता है puzzling और mysterious तो ये words है veracity ये ये भी काफी common word है veracity का अर्थ होता है सच्चाई या truthfulness ठीक है तो इन words को देखते है deceit का मतलब होता है धोका deception इसका noun form है credibility मतलब reliability precision मतलब accuracy verity का मतलब भी truthfulness होता है fidelity का अर्थ होता है loyalty तो यहाँ पर कुछ words हम देखते है veracity, truthfulness, genuineness deceit का अर्थ होता है dishonesty और treachery treachery भी काफी common word है ठीक है verity का अर्थ भी truth होता है जिसका इंटोनिम fiction होगा credibility का क्या अर्थ है credibility का reliability और trustworthiness कोई भी ऐसी चीज़ जिस पर हम विश्वास कर सकते है वो होगा credible precision का अर्थ होता है accuracy और fidelity का अर्थ होता है loyalty तो इस तरीके से यह पाँच word है जो की काफी commonly use होते हैं banking exams में पूछे जाते हैं और अब हम देखते हैं new pattern close test इस new pattern close test में आपको क्या करना है देखिए close test को मैं आपको trick के base पर समझा हुआ जैसे कि मैं आपको सारे questions की trick बताता हूँ तो इस close test को भी हम trick के base पर करेंगे क्योंकि close test banking exams में जो आते हैं RC banking exams में जो आते हैं they are technical in nature उनकी जो language होती है काफी technical होती है काफी उसमें technical words आते हैं जैसे इसमें आप देखिए FDI, RIS में एक inflows आ रहा है annually आ रहा है RIS में billion आ रहा है तो काफी सारे इसमें technical words है indigenous है, capacity है तो ये सारे words जरूरी नहीं है कि सभी students को पता हो लेकिन उसके बापजूद भी आप इस तरह के questions को successfully accuracy के साथ कर सकते हैं तो इसमें trick क्या आपको अपनाना है जो मैं trick आपको बताता हूँ सारे questions पर वही मैं आपको बताऊँगा 27 years after the industrial policy of 1991 इसमें industrial policy की बात हो रही है ठीक है आप industrial policy यहाँ पर क्या है industrial policy किस part of speech को belong करता है industrial policy एक नाम है ठीक है यह noun है मतलब यहाँ पर आपको क्या चाहिए यहाँ पर आपको एक objective चाहिए जो industrial policy के साथ जा सके और इसको modify कर सके ठीक है यहाँ पर आपको एक objective चाहिए और ऐसा adjective चाहिए जो industrial policy के साथ match कर सके अब आपको क्या करना है options में देखना है मतलब जब आप question का answer देते हैं तो आपको option और blank ये दोनों साथ में देखना है अब देखें क्या आप screw plus industrial policy बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं क्योंकि screw plus का मतलब होता है dishonest close industrial policy क्या मतलब होगा कोई मतलब नहीं होगा landmark industrial policy बोल सकते हैं लेंड मार्क का मतलब होता है कि एक ऐसी पॉलिसी जहां से काफी सक्सेज मिली हो जो एक माइल स्टोन की तरह रहा है ठीक है इट है इस बीन अवेरी लेंड मार्क इंडेस्टियल पॉलिसी ऐसे आप बोल सकते हैं शार्प इंडेस्टियल पॉलिसी नहीं बोल सकते हैं असेटि दोनों ही words fit होने चाहिए आप इसमें देखे common sense क्या है इसमें common sense यह है कि यदि first word fit होता है और आप confident हैं sorry, आप confident हैं कि first word यहाँ पर पूरी तरीके से fit होगा तो second word तो अपने आप fit होगा ही क्योंकि इसमें ऐसा नहीं हो सकता कि एक word fit हो रहा है और एक word fit नहीं हो रहा है ठीक है तो यदि ये fit हो रहा है तो ये भी अपने आप ही fit हो जाएगा watershed भी हम milestone के लिए ही बोलते हैं तो यहाँ पर आपका answer होगा third देखिए इस तरीके से इन questions को आपको करना होता है 27 years after the landmark industry policy of 1991 1999 में एक industry policy आई थी our new avatar is before the cabinet for its मतलब 1999 में एक policy आई थी और अब क्या है अब एक new version इसका एक नया version है cabinet के सामने है तो जब policy cabinet के सामने जाती है उसका draft जाता है तो cabinet का काम क्या होता है cabinet क्या करता है उसको simple सा एक logic है our new avatar is before the cabinet for its for its मतलब यहां पर आपको क्या चाहिए noun चाहिए अब draft जब cabinet के सामने जाएगा तो cabinet क्या करेगा उसको या तो approve करेगा या disproportionately करेगा मतलब approval के लिए वो cabinet के सामने जाएगा तो यहां पर आपका answer क्या होगा approval और consideration second इसमें आपका answer होगा यह देखिए, इस तरीके से यदि इन questions को करते हैं, तो 3 से 4 सेकेंड में एक question का जवाब आप आसानी से दे सकते हैं, और यह जो question में आपको करवा रहा हूँ, यह जो close test आप कर रहा हैं इस समय, यह bank PO means exam का close test है इस comes as an extension of the Make in India program, which was essentially meant to direct FDIL flow मतलब इसका समझते हैं कि जो अभी इसका जो नया वर्जन आ रहा है इंडिस्टिल पॉलिसी का, 1991 की जो पॉलिसी थी उसका नया वर्जन आ रहा है यह एक extension है, और Make in India program का यह extension है which was essentially meant to direct FDI inflow, Make in India का main purpose क्या है कि FDI inflows को बढ़ाना, foreign direct investment को बढ़ाना so far concentrated in a clutch of service sector such as finance, electronics and telecom मतलब अभी तक FDI जो आया है वो in fields में आया है, finance में, electronics में और telecom में, into manufacturing मतलब अब क्या करना है manufacturing में FDI को लाना है, अभी तक कहां था, अभी तक finance, electronics और telecom में था, लेकिन अब manufacturing में FDI inflow को बढ़ाना है और इसलिए इसकी एक नई policy लाई जा रही ही जिसको यहाँ पर एक new अपतार बोला गया है a draft version देकि यहाँ पर word use हुआ है a draft version तो draft version मतलब जब कोई भी policy finalize नहीं होती है, एक raw form में होती है तो उसको हम बोलते है a draft version a draft version of the industry policy was in the public domain public domain में कोई भी चीज जब आती है, कोई भी चीज को finalize करने से पहले उसको public के सामने या public domain में रखा जाता है policy was, तो यहाँ पर क्या word चाहिए आपको, यहाँ पर देखिए क्या word देखते हैं, क्या क्या option है इसमें, रिगाद डिस्डे नहीं आएंगे kept or allotted इट was kept in the public domain ठीक है? इट was kept in the public domain आप एक बर बोल भी सकते हैं लेकिन आप it was allotted in the public domain नहीं बोल सकते हैं यानि फरस्ट option आपका बिल्कुल ही गलत है इट was made in the public domain नहीं, यह बिल्कुल ही कोई sense नहीं बन रहा इट वाज अप्रूब्द in the public domain कोई sense नहीं बन रहा, it was left in the public domain, कोई sense नहीं बन रहा, it was placed in the public domain, यहाँ पर एक sense बन रहा है, कि इसको public domain में रखा गया, और placed का equivalent है put, ठीक है, तो यहाँ पर यह दोनों ही option आपके बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर थर्ड में आपका answer होगा 5, तो bank PO exam, particularly means exam में आपको इस तरह के close test देखने को बलेंगे, जिसमें close test, close test का content जो रहेगा, काफी बड़ा रहेगा, लेकिन उसमें जो fillers रहेंगे या blank रहेंगे, वो काफी कम रहेंगे, ठीक है, देखिए कितना बड़ा यह पैसे जाए, लेकिन इसमें केबल 5 fillers है, तो हम आगे बढ़ते हैं, which rightly identify core concern, infrastructure, labor market constraint, slow technology adoption, in-educate R&D spending, research and development spending, and fall outs of free trade pacts, the policy aims at creating global brands and raising FDI inflow 200 billion dollars, यह यहाँ पर इस policy का purpose है, इसका aim बताया है, यहाँ पर annually from 60 billion dollar level at present, having moved up several ranks in the ease of doing business index, ease of doing business index के बारे में आपको पता होगा, ठीक है, किस country में business करना काफी सरल है, यह ranking निकलती है, इसका index निकलता है, the idea is to become a key player in the global digital scene, the creation of jobs in a scenario of automation remains and, remains and, यहाँ पर कुछ वर्ड और होना चाहिए था, remains and, फोर में हम देखते हैं, remains and problem actually होना चाहिए, कि जो job creation का जो problem है, वो एक, वो हमेशा शे रहा है इंडिया में, ठीक है, in the global digital scene, the creation of jobs in a scenario of automation, मतलब सारी industries में automation हो रहा है, ठीक है, जाल साथा computer use हो रहा है है, तो ऐसी situation में, job creation जो है, वो अपने आप में एक काफी बड़ी problem है, तो job creation problem रही है, यहाँ पर actually एक word और होना चाहिए, कुछ problem से related कुछ word होना चाहिए, तो यहाँ पर steady, obstinate, effective, problem, जो job creation की यह problem है, वो कैसी है, वो permanent है, ठीक है, तो यहाँ पर आप लगाएंगे, abiding और everlasting, क्योंकि everlasting, job creation की problem हमेशा रहती है, abiding मतलब permanent, तो यहाँ पर आप remains an abiding issue या abiding problem, यहाँ पर कुछ word missing है, actually, इसमें, as an overall strategy, the proposed draft marks a continuation of the process that began in 1991, मतलब उनीशों इंक्यान में, जो industrialization का जो process start हुआ था, उसका यह continuation है, India has progressively reduced both its trade and financial barriers, which infused the business ecosystem with a new energy, the phased manufacturing program, PMP, which mandated a label of local sourcing as a condition for experts, was a liberalized investment regime of the 1990, it helps in the creation of indigenous capacity in auto and telecom, the phased manufacturing program, which mandated a label of local sourcing as a condition for experts, was a liberalized investment regime, मतलब यहाँ पर आपको कैसा वर्ड चाहिए, यहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए, जो liberalized investment regime को, इसको modify करे, ठीक है, तो विच मेंडेटेट अलेबल लेबल अफ लोकल sourcing as a condition for exports, was a, तो फिप्त में क्या सकता है, हाथ, सेंटर, लिंच्पिन, थेहरम, बेस, रूल, कॉर्णर इस्टोर में इस्टे, मतलब कॉर्णर इस्टोर और में इस्टे का मतलब है कि यह में फीचर था, ठीक है, manufacturing program, manufacturing program, which manufactured a level of local sourcing as a condition for exports was, was a main stay of a liberalized investment regime of the 1990, 1990 मझे लिवराइशन आया है, उस लिवराइशन की, का main point क्या था, main point यह, यह industrial policy थी 1991 की, ठीक है, तो यहाँ पर आपका सही जो options होंगे, वो होंगे cornerstone और main stay, ठीक है, तो यहाँ पर आपका answer होगा, cornerstone और main stay, तो इस तरीके से close test हो करना है, जरूरी नहीं है कि, देखें, examiner क्या चाहता है, examiner चाहता है कि आपको English की understanding हो, English की basic समझ हो, यह जरूरी नहीं है कि सारे words आपको पता हो, या passage आपको अच्छे तरीके से समझ में आए, तो इस तरीके से इन questions को करना है, और यह bank PO mains level का close test मैंने लिया है, तो bank PO mains में जो question आते हैं, उनसे आपको डर्बस होने की, घबराने की, या discourage होने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह के questions को भी आप आसानी से कर सकते हैं, इससे पहले भी मैंने close test upload किया था, तो उसमें भी मैंने कुछ basic tricks बताई थी आपको, और इसमें भी मैंने कुछ tricks बताई है, trick और common sense को आपको apply करना है, मैं सभी subjects में, मैं बार-बार बोलता हूँ कि सभी subjects में आपको trick और common sense को ज़्यादा apply करना है, अब यहाँ पर मैंने trick क्या बताई हैं आपको, जैसे यहाँ पर मैंने बताया कि industrial policy है, तो यहाँ पर adjective चाहिए, जो modify कर सकता है industrial policy को, तो इसके साथ मैंने option बताया कि option आपको देखना है, ठीक है, यहाँ पर यह सभी मैं, मैंने सभी मैंने आपको trick बताया है कि कहां से, किस तरीके से words को आप link कर सकते हैं, तो इस तरीके से इन questions को आपको करना रहता है, यदि कोई भी feedback आप देना चाहते हैं इस particular video class के बारे में, तो इस email ID पर आप दे सकते हैं और in call and WhatsApp नमबर पर भी आप अपना feedback दे सकते हैं, तो इस video class में इतना ही, अब मैं आप से बिलूँगा next video class में, thank you.